दोस्तों ये जो आप देख रहे हो वाइट कलर का गेट, इसी जगह का भी हुआ करता था हमारे सुरों के बेताज बादशाह कहे जाने वाले यानी कि मोहम्मद रफी जी का बंगलो हुआ करता था, जहां की वो रहा करते थे। तो देख सकते हो अभी यहाँ पे एक बिल्डिंग बना है।
Welcome back to my new blog video. So दोस्तों, आज के ब्लॉग में मैं आपको दिखाने वाला हूँ सुरों के बेताज बादशाह कहे जाने वाले यानी मोहम्मद रफी जी का घर। तो मैं हूँ अभी बांद्रा स्टेशन का, ये कुछ इस प्रकार से नज़ारा है।
सो दोस्तों चलिए चलते हैं, बस पकड़ते हैं।
सो दोस्तों देख सकते हो मैं अभी आ चुका हूँ रफ़ी मेंशन के यहाँ पे। तो चलिए चलते हैं पास से और दिखाते हैं आपको घर। तो देख सकते हो मेरे बैक साइड में यही है रफ़ी मेंशन, जहाँ के ही रहा करते थे हमारे सुरों के बेताज बादशाह यानी कि मोहम्मद रफी जी। तो देख सकते हो बहुत ही आलीशान अभी ये बिल्डिंग में कन्वर्ट हो चुका है।
सो दोस्तों देख सकते हो यहाँ पे लिखा हुआ है रफ़ी मेंशन। जी हाँ दोस्तों, ये जो आप रफ़ी मेंशन देख रहे हैं ना, आपको देखो मैं गेट दिखा रहा हूँ दोस्तों, तो इसी जगह पे कभी हुआ करता था हमारे सुरों के बेताज बादशाह कहे जाने वाले यानी कि मोहम्मद रफी जी का बंगलो हुआ करता था दोस्तों, जो कि अभी यहाँ पे एक बिल्डिंग है यानी कि रफ़ी मेंशन जो बिल्डिंग है उसका नाम रखा गया है रफ़ी मेंशन। तो ये देख सकते हो ये मेन रोड पे ये बिल्डिंग है। यहाँ पे कभी हुआ करता था मोहम्मद रफी जी का बंगलो। जी हाँ दोस्तों, मोहम्मद रफी जी हमारे भारत के बहुत ही सुप्रसिद्ध गायक हैं, जो कि बहुत सारी लैंग्वेज में उन्होंने संगीत कव्वाली गाए हैं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि मोहम्मद रफी जी जो है ना, वो 1940 से लेके 1980 तक करीबन उन्होंने 5000 गाने, कव्वाली और लोकगीत प्लस अपना संगीत और भक्ति गाने गाए दोस्तों, जिसमें से कि वो और हिंदी तो मुख्य उनकी है, लेकिन अदर लैंग्वेज में भी उन्होंने बहुत सारी लैंग्वेज में गाना गाए हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यहीं पे मोहम्मद रफी जी मुंबई में रहा करते थे, जो कि बांद्रा वेस्ट में है ये एरिया। तो दोस्तों यहाँ पे ही वो रहा करते थे। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, यहाँ पे पहले ना ये जो देख रहे हैं आप, यहाँ पे एक बंगलो हुआ करता था जहाँ पे मोहम्मद रफी जी रहा करते थे। लेकिन जब भी मोहम्मद रफी जी का इंतकाल हुआ, उसके बाद उनकी जो फैमिली थी ना, तो ये बंगले को तोड़ के वहाँ पे इन्होंने एक बिल्डिंग नुमा नीचे देख सकते हो, नीचे बहुत सारी दुकानें हैं और बिल्डिंग बना दिया गया। लेकिन जो नीचे का पोजीशन है ना, वहाँ पे एक अंदर साइड जो गेट देख रहे थे आप, वो गेट से अंदर एक मस्जिद है नीचे, और ऊपर बिल्डिंग में उनकी फैमिली रहा करती थी और रहा करती है अभी। और नीचे का जो है ना वो रेंट पे दिए है गाला।